Hello everyone, I am Sapna Thakur and welcome back to APC Academy. हम डिस्कस कर रहे हैं CURRENT AFFAIRS FEBRUARY मंथ के लिए। दिस इज पार्ट थ्री और पार्ट थ्री की हमारी फर्स्ट न्यूज़ है Supreme Court declared the electoral bond scheme unconstitutional. Supreme Court ने चुनावी बॉन्ड योजना को असंवैधानिक करार दिया। जो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम है 2018 में वो देश भर में लागू की गई थी। और अगर हम बात करें कि उस समय भारत के फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे, वित्त मंत्री कौन थे, तो उनका नाम हो जाएगा श्री अरुण जेटली जी। अरुण जेटली जी के समय पर उन्होंने इस स्कीम को देश भर में लागू किया था। अब इस स्कीम के तहत क्या होता है, allowed individuals and corporation to anonymously fund political parties. कोई भी व्यक्ति या कोई ऑर्गेनाइजेशन गोपनीय ढंग से अपनी पसंदीदा पार्टी को डोनेट कर सकता है। कितनी अमाउंट वो डोनेट कर सकते हैं? रुपीस थाउजेंड से लेकर वन करोड़ तक जितनी भी अमाउंट वो डोनेट करना चाहें, बट ये कंपलसरी है कि वो अमाउंट इन फिगर्स में ही होनी चाहिए, जैसे कि thousand, ten thousand, one lakh, ten lakh या फिर वन करोड़। अगर मान लीजिए मैं अपनी किसी भी पसंदीदा पार्टी को डोनेट करना चाहती हूँ तो मैं डायरेक्ट जाकर उस पार्टी को ये अमाउंट नहीं दूंगी। मैं किस पार्टी के तहत इसे दे सकती हूँ? एसबीआई बैंक के तहत मैं इस स्कीम को दे सकती हूँ। अब उस पार्टी के लिए ये कंपलसरी है कि पंद्रह दिनों के अंदर अंदर वो उस इलेक्टोरल बॉन्ड को अपने अकाउंट में रिडीम करवा ले। अब अगर हम ये कहें कि क्या किसी भी पार्टी को आप ये इलेक्टोरल बॉन्ड दे सकते हैं, ये डोनेशन दे सकते हैं, तो हमारा आंसर होगा नो। इसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। आप सिर्फ उसी पार्टी को ही, उसी राजनीतिक दल को ये चुनावी बॉन्ड दे सकते हैं जो इन दोनों कंडीशन को पूरा करे। वो दोनों कंडीशन क्या है? पहली, आरपीआई एक्ट ऑफ 1951 यानी कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के सेक्शन 29 ए में उस पार्टी का मेंशन होना चाहिए। और दूसरी कंडीशन ये है कि जो भी पिछले चुनाव हुए हों उनमें कम से कम एक प्रतिशत वोट जो है वो उस पार्टी को मिले होने चाहिए, तभी आप किसी पार्टी को डोनेट कर सकते हैं। अब इसे हटाया क्यों गया? इसके लिए सबसे ज़्यादा जो मुख्य कारण था इसे हटाने के पीछे कि ये हमारे राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट को प्रभावित करता है, जो हमें संविधान के आर्टिकल 19 के फर्स्ट क्लॉज के ए पार्ट में मिला हुआ है। और दूसरी बात, इस स्कीम से बहुत ज़्यादा ब्लैक मनी जो है वो मार्केट में सर्कुलेट होने की शंका है और इसीलिए रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे स्कीम को ही असंवैधानिक करार दे दिया। तो अब इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो है हमारे पास नहीं है। नेक्स्ट न्यूज़ पर चलते हैं। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। रिसेंटली हमें ये ट्रेंड देखने को मिल रहा है कि एग्जाम्स में योजनाएं पूछी जा रही हैं और वहां से ही फुल डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बन रहा है। रिसेंटली लेटेस्ट एक योजना लॉन्च की गई जिसका नाम है पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। किसने लॉन्च की? प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ही ये स्कीम लॉन्च की। और इसके तहत क्या होगा, ये जो स्कीम है ये 75,000 थाउजेंड करोड़ के इन्वेस्टमेंट से बनाई जाएगी, लागू की जाएगी और इसके तहत कम से कम एक करोड़ हाउस होल्ड को लाइट अप किया जाएगा और उनको 300 यूनिट्स ऑफ फ्री इलेक्ट्रिसिटी दी जाएगी। तो ये तीन पॉइंट है जो आपको ध्यान रखने हैं। 75,000 करोड़ के रुपए से ये लागू हो रही है, एक करोड़ हाउस होल्ड इससे लाभ होगा, उनको लाभ मिलेगा और उनको 300 यूनिट ऑफ फ्री इलेक्ट्रिसिटी दी जाएगी। अगर हम सोलर एनर्जी की बात करें, वो एक नवीकरणीय सोर्स है, रिन्यूएबल एनर्जी है। और देखिए इसी स्कीम के तहत ही जो अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं और पंचायत्स हैं, उनको कहा जाएगा कि अपने क्षेत्र में जितने भी लोग हैं उन्हें सोलर सिस्टम, जो रूफटॉप सोलर सिस्टम है उसको लगाने को वो लोगों को मोटिवेट करें। तो आप याद रखेंगे पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है national women's day thirteen of February. और रिसेंटली नेशनल विमेंस डे, राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया। कब मनाया जाता है? हर वर्ष तेरह फरवरी को, थर्टीन्थ ऑफ फरवरी को ये मनाया जाता है। किसकी बर्थ एनिवर्सरी पर? On the birth anniversary of Sarojini Naidu ji. Sarojini Naidu ji का जन्म हुआ था तेरह फरवरी 1879 में। अगर हम उनके जीवन में तो बहुत महान महान चीज़ें हुई हैं, अगर हम कुछ की बात करें, वो उत्तर प्रदेश की आज़ादी के बाद पहली राज्यपाल रह चुकी हैं, first governor of United Province. पहले उत्तर प्रदेश का नाम यूनाइटेड प्रोविंस था। दूसरा, उनकी एक फेमस पोइम है जिस पोइम का नाम है इन द बाजार्स ऑफ हैदराबाद। उनकी सबसे प्रमुख कविताओं में से ये एक है, क्योंकि वो बहुत अच्छी कविताएं लिखने के लिए जानी जाती थी, इसीलिए उन्हें नाइटेंगल ऑफ इंडिया, भारत कोकिला भी कहा गया है महात्मा गांधी जी के द्वारा। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट ईजी पॉइंट उनके बारे में है। अगर कुछ और पॉइंट देखें, she was first Indian women to be president of Congress in 1925। Congress की स्थापना 1885 में हुई है। अगर हमसे पूछें कांग्रेस की पहली महिला प्रेसिडेंट, तो हमारा आंसर होगा एनी बेसेंट। 1917 में वो कांग्रेस की अध्यक्ष रह चुकी हैं। अगर हमसे पूछें प्रथम भारतीय कांग्रेस की अध्यक्ष कौन रही हैं, भारतीय महिला, तो हमारा आंसर होगा सरोजनी नायडू जी। और उन्हीं की ही बर्थ एनिवर्सरी पर हम मनाते हैं राष्ट्रीय महिला दिवस, thirteen of February every year. अगली न्यूज़ हमारी है Alexander Stubb new president of Finland. हमने देखा है इंटरनेशनल जब भी कोई अपॉइंटमेंट होती है वहाँ से हमें प्रश्न देखने को मिलते हैं और एक बहुत अच्छी यूरोपियन कंट्री फिनलैंड के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं जिनका नाम है Alexander Stubb. Alexander Stubb president बनने से पहले कुछ वर्ष पहले वहाँ के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट यही है, he was the ex prime minister of Finland. कितने समय के लिए चुने गए? जैसे यहाँ के भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष, फिनलैंड के राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है छः वर्ष। तो ये चुने गए हैं फॉर सिक्स इयर्स। और फिनलैंड की कैपिटल क्या है? तो हेलसिंकी हो जाएगी वहाँ की राजधानी। वहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है पेट्री ओर्पो, और 2023 में ही ये वहाँ के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। उस टाइम हमने ये न्यूज़ पे डिस्कस की थी, रिसेंट अपॉइंटमेंट ही है। तो प्राइम मिनिस्टर हो गए पेट्री ओर्पो और प्रेसिडेंट हो गए अलेक्जेंडर स्टब।
अगर हम आगे पॉइंट देखें तो वहाँ लिखा हुआ है since 1994 no president may be elected for more than two consecutive terms, यानी कि मान लीजिए आप एक बार राष्ट्रपति हैं, दूसरी बार राष्ट्रपति हैं, उससे अधिक आप वहाँ के राष्ट्रपति लगातार नहीं चुने जा सकते। यूएसए में भी एक प्रोविजन है कि एक व्यक्ति केवल दो ही बार यूएसए का प्रेसिडेंट रह सकता है, जबकि भारत में ऐसी कोई सीमा नहीं है। एक व्यक्ति भारत में कितनी भी बार प्रेसिडेंट बन सकता है या फिर चुना जा सकता है। आगे देखिए, he must be a natural born Finnish citizen. और last point is very very important, जो फिनलैंड था वो नाटो का थर्टी फर्स्ट मेंबर बना था। ये प्रश्न पिछले ईयर के एग्जाम्स में तो पूछा ही गया, आपने याद रखना है। थर्टी फर्स्ट मेंबर ऑफ नाटो वो बना था यूरोप का एक देश फिनलैंड। फोटो में आपके सामने है अलेक्जेंडर स्टब। अगर हम यूरोप के मैप पे देखें लोकेशन वाइज, ग्रीन में जो आपको कंट्री यहाँ दिखाई दे रही है दिस इज फिनलैंड, ये देश हो जाएगा फिनलैंड, यहाँ पे पूरा ये ग्रीन वाला कंट्री। ग्रीन के साथ ही अगर आप देख पा रहे हैं मैप में, यहाँ पर आपको ये वाटर बॉडी दिखाई दे रही है और स्वीडन और फिनलैंड के बीच में। ये जो बीच में वाटर बॉडी है दिस वन, इसे कहा जाता है गल्फ ऑफ बोथनिया, बोथनिया की खाड़ी इसे कहा जाता है। फिनलैंड के नीचे यहाँ पर भी आप लोगों को वाटर बॉडी दिखाई दे रही है दिस वन, और इसे कहा जाता है गल्फ ऑफ फिनलैंड। अगर हम यूरोप मैप पे कुछ और ज्योग्राफिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखें, यहाँ पर ये जो पॉइंट हो जाएगा जो यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है और अटलांटिक को भूमध्य सागर से जोड़ता है, उस जल संधि का नाम है जिब्राल्टर जल संधि। अगर हम उसके बाद देखें, ये पूरा यहाँ पर आपके सामने है भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी। अगली न्यूज़ देखते हैं, Japan fourth largest economy in the world. अब ये न्यूज़ हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, Japan fourth largest economy recently बना नहीं है, पहले तीसरे नंबर पर था, तीसरे से वो फोर्थ पर स्लिप हुआ है। अगर आप फोटो में भी देख पा रहे हैं, Japan drops to drops to fourth largest economy as GDP shrinks. अब हम विश्व की टॉप इकोनॉमीज की अगर बात करें, फर्स्ट पर आ जाएगा यूएसए, सेकंड पर है चाइना, तीसरे स्थान पर कौन पहुँचा है, तीसरे पर अब जापान को सरपास करके पहुँच गया है जर्मनी, फोर्थ पर शिफ्ट हो गया जापान और फिफ्थ पर है हमारा अपना भारत। अब अगर हम बात देखें कि क्यों जापान थर्ड से फोर्थ पर शिफ्ट हुआ, इसके कुछ कारण हैं। क्या-क्या कारण हो गए? Ageing population and low birth rate. Japan की जो जनसंख्या है वो बूढ़ी होती जा रही है और वहाँ का जो बर्थ रेट है वो बहुत ही कम है। वहाँ पे जो जन्म दर है वो कम है, यानी कि यंग पॉपुलेशन नहीं है और जो पॉपुलेशन प्रेजेंट है वो अब ओल्ड एज होती जा रही है, इसलिए वहाँ की इकोनॉमी श्रिंक हुई। सेकंड रीजन क्या है? वीक येन, येन वहाँ की करेंसी है वो डॉलर के कंपैरिजन बहुत वीक हो चुकी है and lack of innovation. Third point अगर हम देखें, labour shortage and acceptance of foreign labour is limited.
जैसे आपने देखा है भारत के बहुत ज़्यादा लोग कनाडा माइग्रेट होते हैं, ऑस्ट्रेलिया माइग्रेट होते हैं, न्यूजीलैंड जाते हैं। आपने बहुत कम कम सुना होगा कि कोई इंडियन या कोई और देश का नागरिक जापान में रह, रहने लग गया हो। क्यों? क्योंकि जापान में बहुत लिमिटेड फॉरेन एक्सेप्टेंस है, वो ज़्यादा लोगों को वहाँ वेलकमिंग नहीं है। तो अब देखिए, फॉरेन माइग्रेंट नहीं आ रहे हैं, आपकी अपनी पॉपुलेशन है नहीं, जो पॉपुलेशन है वो ओल्ड एज होती जा रही है, तो ऑब्वियसली इकोनॉमी जो है वो लो डाउन होगी ही होगी। अगर हम भारत की बात करें तो रिसेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग आईएमएफ ने भी ये कहा कि आने वाले चार पाँच वर्षों में भारत जो है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी दुनिया की बन सकता है। थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने का अर्थ है वो जर्मनी और जापान दोनों को ही सरपास कर सकता है और वो बन सकता है third largest economy in the world. मैंने आपको रीजंस बताए कि जापान की जो जीडीपी स्लिप डाउन हुई उसका एक कारण है एजिंग पॉपुलेशन। अगर हम इस पिरामिड में देखें, पहले तो साइड में आप फ्लैग देख पा रहे हैं, फ्लैग जापान का है। इस पिरामिड को बोला जाता है एज पिरामिड। अब ये जो एज सेक्स पिरामिड है ये हमें बताता है किसी देश में कितनी पॉपुलेशन है और कौन से ग्रुप में ज़्यादा पॉपुलेशन है, कौन से ग्रुप में कम पॉपुलेशन है। और ब्लू में रिप्रेजेंट है मेल एंड पिंक में भी है फीमेल्स। 2038 का, 2038 का ये प्रोजेक्टेड पॉपुलेशन है कि जापान में क्या होगा। अब यहाँ नीचे से ऊपर तक आपको दिखाई दे रहा है उनके बर्थ ईयर, यानी कि जीरो से लेकर हंड्रेड तक। और आप देख पा रहे हैं सबसे ब्रॉड जो पिरामिड है वो कहाँ पर है, इस सेक्शन में यहाँ पर है सबसे ब्रॉड। और ये कौन सा एज ग्रुप है, सिक्सटी से लेकर सिक्सटी नाइन तक। तो जापान की जो अधिकतम पॉपुलेशन होगी दो हज़ार अठतीस तक, वो आप देखिए वो कौन सी एज ग्रुप में होंगे, सिक्सटी से सिक्सटी नाइन। जबकि अगर आप देश चलाना चाहते हैं तो आपको एज ग्रुप चाहिए कम से कम यहाँ तीस से लेकर चालीस, या मैं कहूँ पच्चीस से लेकर जो चालीस वाला है। तो देखिए ये पॉपुलेशन जो है ऊपर सबसे ब्रॉड, नीचे श्रिंक श्रिंक, और यहाँ पर तो आप देख पा रहे हैं सबसे ज़्यादा कम है। तो इसीलिए बर्थ रेट वहाँ का कम होता जा रहा है और जापान पहुंच गया है फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी पर। अगली न्यूज़ हमारी है international mother language day twenty first of February. अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष इक्कीस फरवरी को। उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम थी multilingual education is a pillar of intergenerational learning. Multilingual education, अनेक भाषाओं में अगर आप शिक्षा दें तो वो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। आगे देखिए, to aware about the diversity of language and its variety. seventeen November nineteen ninety nine से पहली बार इस दिन को मनाने के लिए यूनेस्को ने घोषणा की, फर्स्ट अनाउंस्ड बाय यूनेस्को। और forty percent of the global population ऐसी है जिनको अपनी नेटिव लैंग्वेजेस में, अपनी नेटिव लैंग्वेजेस में एजुकेशन नहीं मिलती है। और ये जो इनिशिएटिव है कि हमें इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे मनाना चाहिए, ये इनिशिएटिव था एशिया का एक देश बांग्लादेश का, और इसी इनिशिएटिव के ही तहत दो हज़ार आठ को डिक्लेयर किया गया था इंटरनेशनल ईयर ऑफ लैंग्वेजेस। आप याद रखेंगे इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे कब मनाया जाता है तो इक्कीस फरवरी को।
अगली न्यूज़ है हमारी बीएपीएस मंदिर, first Hindu stone temple in Abu Dhabi. BAPS मंदिर अबू धाबी में पहला पत्थर का हिंदू मंदिर। राम जन्मभूमि के बाद, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद दूसरा जो हमारे हिंदू रिलीजन के लिए एक बड़ी न्यूज़ थी वो ये थी कि अबू धाबी में पहला हिंदू टेम्पल बनाया गया which is made up of stone mainly. अब देखिए जो वहाँ की ऑर्गेनाइजेशन है उसकी शॉर्ट फॉर्म है हमारे पास बीएपीएस, उसी ने इसका निर्माण करवाया। अगर हम शैली की बात करें कि कौन से आर्किटेक्ट और कौन से आर्किटेक्चर स्टाइल में इसको बनाया गया तो वो है नागर स्टाइल। उसके बाद इसमें सात शिखर हैं, आगे मैं आपको टेम्पल की फोटो दिखाऊंगी। सात शिखर जो हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं सेवन एमिरेट्स ऑफ यूएई। और नेक्स्ट अगर हम देखें, राजस्थान से पिंक सैंडस्टोन का इसमें प्रयोग किया गया है और इटली के मार्बल का इस मंदिर के निर्माण में प्रयोग किया गया है। और साथ में दो और न्यूज़ देखें हम, रिसेंटली पीएम मोदी जो है वो यूएई और कतर के दौरे पर थे। उसी दौरे के दौरान उन्होंने वहां पर यूपीआई रुपए कार्ड जो है जिसका नाम है जयवन वो लॉन्च किया। एंड वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट जो हो रही है 2024 की दुबई में, दुबई भी यूएई का ही एक शहर है। अबू धाबी क्या है? अबू धाबी यूएई की राजधानी है। तो दुबई में जो हो रही है वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024, वहां पर भी पीएम मोदी ने पार्टिसिपेट किया। और फोटो में हमारे सामने है और जिस मंदिर का नया निर्माण हुआ है BAPS temple of Abu Dhabi. साथ में आप देख पा रहे हैं PM Modi from the day of the inauguration of temple. Next news we have KPP Nambiar award for ISRO chairman S Somanath. ISRO के जो चेयरमैन हैं एस सोमनाथ, जो अध्यक्ष हैं इसरो के, उन्हें केपीपी नाम्बियार पुरस्कार से सम्मानित किया गया। जो ये केपीपी नाम्बियार अवार्ड है टू ऑनर इंडिविजुअल और ग्रुप्स फ्रॉम केरल। और आ, सोमनाथ जी को इसलिए चूज किया गया, हम सभी जानते हैं चंद्रयान तीन में उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। अगर हम केपीपी नाम्बियार जी की बात करें, he was a industrialist from Kerala, इसीलिए मुख्य रूप से केरल से ही लोगों को इसमें सम्मानित किया जाता है। और जो केपीपी नाम्बियार हैं उन्हें 2006 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। फोटो में आपके सामने है S Somanath. Next news we have statue of General Bipin Rawat in Dehradun. Dehradun में जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा। जनरल बिपिन रावत जो थे वो पहले भारत के सीडीएस थे। सीडीएस पोस्ट ही जब लॉन्च की गई थी पहली बार, so he was the first person to become a CDS of India, first chief of defence staff in India. इनका जन्म हुआ था 16 मार्च 1958 को और 8 दिसंबर 2021 को एक हेलीकॉप्टर क्रैश में इनकी मृत्यु हो गई थी। अगर हम इनके पॉइंट्स देखें, इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है मरणोपरांत पोस्टमसली। पद्म विभूषण जो है वो भारत रत्न के बाद सेकंड हाईएस्ट भारत का पुरस्कार है।
इनके जो फादर थे वो भी आर्मी से ही संबंधित थे, he was a lieutenant general और उनका नाम था लक्ष्मण सिंह रावत। और इनके पिताजी और इन्होंने सेम ही जो यूनिट है वो शेयर की, 11 गोरखा राइफल, दोनों इसके सदस्य रह चुके हैं। फोटो में आपके सामने वो स्टैचू है जो जनरल बिपिन रावत जी का बनाया गया है देहरादून में। ये बेसिकली उत्तराखंड से ही संबंधित थे, वहीं पर ही इनका जन्म हुआ था। अगले हमारी न्यूज़ है काफ़ी दुख के साथ, Australia won under 19 cricket world cup by defeating India. India और ऑस्ट्रेलिया का जो ये वॉर चलता ही आ रहा है और उसमें इंडिया को हार ही मिल रही है कुछ पिछले वर्षों से, वो ख़त्म नहीं हो-, हुई है अभी भी। और अंडर 19 में फिर से ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया है। अंडर 19 वर्ल्ड कप के डिफे-, अ, डिफेंडिंग चैंपियंस कौन थे, यानी कि पिछला अंडर 19 वर्ल्ड कप किसने जीता था, तो इंडिया ने जीता था। और डिफेंडिंग चैंपियंस को हराकर इस बार जीत गए हैं ऑस्ट्रेलिया अपना अंडर 19 वर्ल्ड कप। अब देखते हैं आज की वीडियो से कुछ प्रश्न कि आपको कितना याद रहा। फर्स्ट प्रश्न हमारा है, KPP Nambiar was born in which Indian state? KPP Nambiar का जन्म किस भारतीय राज्य में हुआ था? और हमारे ऑप्शंस है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, गोवा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number B, Kerala. Kerala से वो संबंधित थे और इसीलिए उनके नाम पर ही दिया जाता है ये पुरस्कार भी। अगला प्रश्न है, which is third largest economy in the world? विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था इकोनॉमी कौन सी है? हमारे ऑप्शंस हैं यूएसए, जर्मनी, चाइना या फिर इंडिया। और जापान को पीछे कर कर थर्ड पर पहुंच गई है जर्मनी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा Germany is the third largest economy in the world. Next प्रश्न देखें, अगला प्रश्न है, which year was celebrated as international year of languages? हमने डिस्कस किया कि 1999 में यूनेस्को ने घोषणा की थी कि हम इंटरनेशनल ईयर ऑफ लैंग्वेजेस मनाएंगे, but international year of languages किस दिन को घोषित किया गया, किस वर्ष को घोषित किया गया था? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा 2008, 2008 था इंटरनेशनल ईयर ऑफ लैंग्वेजेस। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, electoral bond scheme was launched during 2018, who was the finance minister of India at that time? चुनावी बॉन्ड योजना 2018 के दौरान शुरू की गई थी और उस समय भारत के वित्त मंत्री कौन थे? हमारे ऑप्शंस हैं अरुण जेटली, निर्मला सीतारमन, लियाकत अली खान या फिर प्रणब मुखर्जी। इसका राइट आंसर हमारे पास हो जाएगा अरुण जेटली जी। अगर हम निर्मला सीतारमन की बात करें, वो वर्तमान भारत की वित्त मंत्री हैं। साथ में हमारे पास ऑप्शन में है लियाकत अली खान। लियाकत अली खान भारत के पहले वित्त मंत्री रह चुके हैं, फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं। और प्रणब मुखर्जी जी का नाम आपके सामने है, वो भारत के वित्त मंत्री भी रह चुके हैं और बाद में भारत के प्रेसिडेंट के रूप में भी उन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं। साथ ही में इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। इलेक्टोरल बॉन्ड के टाइम भारत के वित्त मंत्री आप याद रखेंगे अरुण जेटली जी।
अगला प्रश्न हमारा है, what is the capital of Finland? Finland की राजधानी क्या है? और दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर हो जाएगा हेलसिंकी। स्टॉकहोम कहाँ की कैपिटल है? स्टॉकहोम कैपिटल हो जाएगी स्वीडन की। ओस्लो राजधानी हो जाएगी नॉर्वे की। फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी। आप लोगों के लिए प्रश्न ये रहेगा, in which year Sarojini Naidu became president of Congress? Sarojini Naidu किस वर्ष में कांग्रेस की अध्यक्ष घोषित की गई थी या फिर बनी थी? जो भी राइट आंसर होगा आप हमें कमेंट्स में लिखकर बताएंगे। And this was all for this video. Thank you so much for watching. Do like, share and subscribe our channel. Thank you once again.